Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम आपको Histone proteins और पैकेजिंग ऑफ यूकैरियोटिक डीएनए के बारे में एक ब्रीफ डिस्कशन देने वाले हैं, ठीक है। आ, तो सभी लोग को एक बार बता दें कि जो Histone Protein होते हैं, Histone Protein यूकैरियोटिक डीएनए की पैकेजिंग में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा जो डीएनए है वो नेगेटिवली चार्ज्ड और एसिडिक नेचर का होता है और histone protein positively charged protein होती है, बेसिक प्रोटीन होती है, क्योंकि ये इसमें आर्जिनिन और लाइसिन बेसिक एमिनो एसिड, आ, जो है काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये यूकैरियोटिक डीएनए की पैकेजिंग में रोल प्ले करता है। यूकैरियोट्स के जितने भी डीएनए हैं, ठीक है ना, यूकैरियोटिक सेल की जितनी भी आप कह सकते हैं जितनी भी यूकैरियोटिक सेल हैं उनके डीएनए को पैक करने में Histone Protein का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, एक्सेप्ट स्पर्म डीएनए। केवल एक सेल को छोड़ दिया जाए, स्पर्म डीएनए, स्पर्म डीएनए को छोड़ दिया जाए तो स्पर्म डीएनए को पैक करने के लिए एक Histone Protein की जगह एक अलग सी प्रोटीन होती है जिसको हम प्रोटामाइंस कहते हैं और प्रोटामाइन आर्जिनिन रिच होता है। तो फिर आप एक कॉन्सेप्ट यहाँ से बिल्डअप कर लीजिए कि Histone Protein यूकैरियोट के सारे डीएनए, जितने भी यूकैरियोटिक डीएनए हैं यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म के अंदर, उनके प्रोटीन, उनके डीएनए को पैकेजिंग के लिए Histone Protein, जबकि स्पर्म के डीएनए की पैकेजिंग के लिए प्रोटामाइन प्रोटीन, अ, रोल प्ले करता है। अब हम देखते हैं कि भाई एक बार समझ लीजिएगा कि Histone Protein के बारे में हम एक बेसिक जानकारी आपको देना चाहते हैं। पहली बात कि भाई Histone Protein कितने तरीके का होता है। Histone Protein जो है अगर हम बात करें तो आ, ये पांच तरीके की होती है, नौ सब यूनिट्स होती हैं इसके, पांच तरीके के होते हैं और नाइन सब यूनिट, जिसमें एक को हम हिस्टोन ऑक्टामर या वी एट के नाम से भी जानते हैं और दूसरा लिंकर हिस्टोन है। हिस्टोन ऑक्टामर में चार सब यूनिट्स होते हैं लेकिन एट इन नंबर होता है। चार सब यूनिट में देखिए H two A, H two B, H three और एच फोर इनके डाइमर्स होते हैं, मतलब दो दो सब यूनिट इनकी होती है। और जो लिंकर हिस्टोन होता है उसमें एच वन अकेला होता है। अब सवाल ये है कि what is the need of histone protein for the packaging of eukaryotic DNA. तो सिंपल सी बात ये है कि देखो ह्यूमन का जो डीएनए होता है, ह्यूमन के एक न्यूक्लियस के अंदर छियालीस क्रोमोसोम है, ट्वेंटी थ्री पेयर, और उसमें जो डीएनए प्रेजेंट है वो लगभग दो दशमलव दो मीटर लंबा होता है। लेकिन ह्यूमन के न्यूक्लियस का जो डायमेंशन होता है ten to power minus six metre होता है, मतलब काफी छोटा डायमेंशन है ये। और उस न्यूक्लियस में इतना लंबा डीएनए किस तरीके से आएगा, तो उसी डीएनए को हम कॉइलिंग फॉर्म में रखने के लिए Histone Protein की आ, का नीड होता है, ठीक है। अब देखिए डीएनए क्योंकि एसिडिक है, नेगेटिवली चार्ज्ड है due to the phosphoric acid, तो इसके You can say कि डीएनए के पैकेजिंग के लिए कोई बेसिक और पॉजिटिव प्रोटीन चाहिए होगी, तो बेसिक और पॉजिटिव प्रोटीन है histone protein, जो कि आर्जिनिन और लाइसिन रिच होता है, आर्जिनिन एंड लाइसिन रिच होता है, ठीक है। अब चलिए अब आते हैं, देखिए कैसे होती है पैकेजिंग। इसको बहुत ध्यान से समझिएगा कि इसके पैकेजिंग का आ, क्या जो है तरीका है। आप सपोज करिए कि जो आपके पास आठ जो H two A, H two B, H three और एच फोर के दो दो सब यूनिट हैं, ये सपोज करिए आपके पास आठ बॉल हैं और इस बॉल को आपको रस्सी से पैक करना है। तो ये आठ बॉल के चारों तरफ ये देखो हिस्टोन ऑक्टामर है जिसको हमने वी एट नाम दे दिया। और आप देखेंगे यहाँ पे H two A, H two B, H three, H four इसके डाइमर है, हमने दो दो यूनिट बनाया है, आपको चार दिख रहा है लेकिन दो, एक एक पीछे है। अब ये पूरा का पूरा हिस्टोन ऑक्टामर हमने बना दिया है और हिस्टोन ऑक्टामर के चारों तरफ आप देखेंगे डीएनए आता है और लेफ्ट हैंड डायरेक्शन में, सबसे पहले चीज समझिएगा, हिस्टोन ऑक्टामर के चारों तरफ डीएनए लेफ्ट हैंड डायरेक्शन में 1.75 टर्न कॉइल कर लेता है, वन थ्री फोर्थ भी कह सकते हैं। तो हिस्टोन ऑक्टामर के चारों तरफ डीएनए एक कंप्लीट और एक थ्री फोर्थ, ठीक है, मतलब पचहत्तर परसेंट, one point seven five turn या वन थ्री फोर्थ कह सकते हैं आप इसको, ये कॉइल कर लेता है। और हिस्टोन ऑक्टामर के चारों तरफ जो डीएनए, इसको कोर डीएनए कहते हैं। अब देखिए ये कोर रीजन हो गया पूरा, इस रीजन को कोर रीजन कह देंगे जिसमें हिस्टोन ऑक्टामर और कोर डीएनए है। कोर डीएनए में देखिए डीएनए कितना है, one point seven five turn, one three fourth और लेफ्ट हैंड डायरेक्शन में, और इसमें डीएनए है तो बेस पेयर होंगे। कितना बेस पेयर होता है, लगभग 145 146 बेस पेयर के आसपास होता है। फिर दो हिस्टोन ऑक्टामर के चारों तरफ जो डीएनए है, देखो ये दो हिस्टोन ऑक्टामर के बीच में डीएनए, यही डीएनए फिर अगले हिस्टोन ऑक्टामर को पैक करेगा, तो बीच में जो डीएनए है इसको लिंकर डीएनए कहते हैं। और लिंकर डीएनए को बांधे रखने के लिए यहाँ पे लिंकर हिस्टोन होता है। क्या होता है, लिंकर हिस्टोन होता है। तो जो लिंकर डीएनए है आ, ये दो हिस्टोन ऑक्टामर के बीच में है और इसमें लगभग 55 बेस पेयर के आसपास होता है। अब ये कोर डीएनए और लिंकर डीएनए मिलके क्या बनाते हैं, nucleosome बनाते हैं। वेरी वेरी आईएमपी, समझिए। अब ऐसे ही सारे के सारे, मतलब आप कह सकते हैं बहुत सारे हिस्टोन ऑक्टामर, उसके चारों तरफ डीएनए और फिर हिस्टोन ऑक्टामर डीएनए, ऐसे करते करते देखिए इस तरीके का स्ट्रक्चर बनता चला जा रहा है। ऐसे हिस्टोन ऑक्टामर डीएनए हिस्टोन, इसको हम कहते हैं बीड ऑन स्ट्रिंग, मतलब मोतियों की माला जैसे स्ट्रक्चर बन गया। ठीक, इतनी बात सभी को समझ आ रही है। अब आते हैं आप यहाँ पे देखिए, एक टर्म है nucleosome क्या होता है, व्हाट इज nucleosome. तो अभी हम nucleosome के बारे में आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन आप समझिए जो कोर रीजन है, कोर रीजन क्या था, हिस्टोन ऑक्टामर, ठीक है, और कोर डीएनए। और लिंकर रीजन क्या है, देखो हमने लिखा हुआ है बहुत आराम से, हिस्टोन ऑक्टामर मतलब हिस्टोन ऑक्टामर हो गया, और कोर डीएनए, कोर डीएनए में 146 बेस पेयर है, और लिंकर रीजन क्या है, हिस्टोन एच वन और लिंकर डीएनए, ठीक है। अब इसमें जो कोर रीजन, कोर डीएनए और लिंकर डीएनए ये मिला के 200 बेस पेयर का यही nucleosome. nucleosome में कितने बेस पेयर होते हैं, 200 बेस पेयर के आसपास होता है। तो nucleosome कोर रीजन और लिंकर रीजन मिला के एक nucleosome हो गया। तो nucleosome में बस डीएनए ही नहीं है, nucleosome में Histone Protein प्लस डीएनए है। Histone Protein में एक हिस्टोन ऑक्टामर, ठीक है, और एक लिंकर हिस्टोन, और डीएनए रीजन में आपका एक कोर डीएनए और एक लिंकर डीएनए, मतलब 200 बेस पेयर्स का आपका क्या हो गया, ये, अ, nucleosome हो गया। अब चलिए हम आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग सी बात बता रहे हैं कि आपके पास क्या है भाई। देखो हमारे पास कैसे डीएनए की पैकेजिंग कैसे होती है। जैसे सपोज करो कि एक ये ह्यूमन, ह्यूमन का डीएनए है, हमारा जो बी डीएनए होता है उसका डायमीटर कितना होता है, two twenty nano, sorry, twenty angstrom या टू नैनोमीटर। ये जब Histone Protein के साथ पैक हुआ तो एक, अ, बीड ऑन स्ट्रिंग मॉडल बना लिया, इसी को हम क्रोमेटिन कहते हैं। क्रोमेटिन एक लेस कंडेंस फॉर्म होता है और क्रोमेटिन का थोड़ा और कंडेंसेशन होता है। और ये जो क्रोमेटिन का डायमीटर है, देखिए क्रोमेटिन का डायमीटर 11 नैनोमीटर के आसपास हो जाता है। जब क्रोमेटिन थोड़ा और कंडेंस हो जाता है तो क्रोमोसोम्स बना लेता है, और क्रोमोसोम के एक आर्म का जो डायमीटर है वो 300 नैनोमीटर के आसपास। एक और आर्म वाला क्रोमोसोम होगा तो 300 इसका भी, और बीच में सेंट्रोमियर से ये जुड़े रहते हैं और ये पूरा का पूरा क्रोमोसोम बन जाएगा। तो डीएनए Histone Protein मिलके पहले क्रोमेटिन बनाया और क्रोमेटिन कंडेंस होके क्रोमोसोम बन गया। अब nucleosome क्या है? nucleosome इस क्रोमेटिन या क्रोमोसोम की बेसिक यूनिट होती है। nucleosome क्या है, जैसे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, आप एक बार देख सकते हैं। nucleosome क्या है? nucleosome स्मॉलेस्ट या बेसिक यूनिट ऑफ क्रोमेटिन या क्रोमोसोम। और ये तीनों के तीन, चाहे आप nucleosome पूछ लें, चाहे आप क्रोमेट, अ, क्रोमेटिन कह लें, चाहे आप क्रोमोसोम कह लें, ये जो है तीनों की तीनों न्यूक्लियोप्रोटीन है, क्योंकि तीनों के तीनों डीएनए और प्रोटीन से मिलके बने हैं। मतलब न्यूक्लिक एसिड क्या है, डीएनए है, और प्रोटीन क्या है, Histone Protein है। यहाँ पे हमने थोड़ा सा क्रोमेटिन वर्सेस क्रोमोसोम भी बताया है। क्रोमेटिन क्या है, ये भी न्यूक्लियोप्रोटीन है, ये भी न्यूक्लियोप्रोटीन है, ये थोड़ा लेस कंडेंस फॉर्म है, ये थोड़ा मोर कंडेंस फॉर्म है, आपने देखा था। ये आप जब सेल साइकिल पढ़ेंगे तो सेल साइकिल में जी वन, एस और जी टू में क्रोमेटिन ही होता है, क्रोमोसोम नहीं होता, लेस कंडेंस वाला स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। प्रोफेज और टीलोफेज, मतलब पांच अवस्था, G one, S, G two, prophase और टीलोफेज। जो मोर कंडेंस स्ट्रक्चर बनता है क्रोमोसोम, वो आपके मेटाफेज और एनाफेज में देखने को मिलता है। तो I hope कि आज आप लोगों को histone protein, nucleosome, chromatin, chromosome, इतने सारे जो है ना कंफ्यूजन आपको क्लियर हुआ होगा। और अगले वीडियो में हम आपको यूक्रोमेटिन और हेट्रोक्रोमेटिन के बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और तब तक के लिए आप लोग इसको नोट कर लीजिए। आगे अगर आपको किसी भी तरीके का कोर्स लेना है, किसी भी स्टेट से हैं, आपको बायोलॉजी का कोर्स लेना है, तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे बात कर सकते हैं। आपको हर तरीके का एंट्रेंस एग्जामिनेशन या फिर TGT, PGT, LT, GIC से आप किसी भी स्टेट से हैं इंडिया के, और आपको हर तरीके का टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, तो आप प्लीज़ जुड़े रहिए और आप हमारे हेल्पलाइन पे बात करके जो है इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। ओके, बाय बाय सभी को, ऑल द बेस्ट, मिलते हैं अगले वीडियो में।